जय हिंद दोस्तों, myself Kishore Kumar and I am a student of veterinary science. हाँ हाँ, इस बार ये बोलना ज़रूरी है क्योंकि हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे। Let's start. आज हम बात कर रहे हैं हमारे स्टेट छत्तीसगढ़ के एकमात्र Veterinary College में Admission के लिए, जिसका नाम है college of veterinary science Anjora Durg. हमारा मानना है कि आगे बढ़ने से पहले हमें कम से कम एक बार सीट स्ट्रक्चर की जानकारी होनी चाहिए। तो टोटल सीट्स है 68, 68 में से 27 सीट्स है जनरल कैटेगरी के लिए और 27 में से एट, 8 सीट है लड़कियों के लिए रिजर्व, एक सीट रिजर्व है फ्रीडम फाइटर के लिए, एक सीट रिजर्व है फिजिकली डिसेबल्ड पर्सन के लिए और एक सीट और रिजर्व है जिसके बारे में मुझे पता नहीं, पर एक सीट एक्स्ट्रा रिजर्व है। और बचे सोलह हुआ, बचे 16 सीट्स जो है वो सामान्य है, जनरल है। अब हम बात करते हैं ओबीसी की, तो ओबीसी में टोटल 10 सीट्स रिजर्व है और 10 में से 3 सीट्स यानी 3 सीट्स रिजर्व है गर्ल्स के लिए। और रही बात शेड्यूल कास्ट की, तो उसमें टोटल 8 सीट रिजर्व है और उसमें से 2 सीट रिजर्व है गर्ल्स के लिए। और बात करें शेड्यूल ट्राइब की, तो उसमें टोटल 22 यानी 22 सीट्स है, जिसमें से सेवन सीट्स, 7 सीट्स रिजर्व है गर्ल्स के लिए, एक सीट रिजर्व है फ्रीडम फाइटर के लिए, एक सीट रिजर्व है कृषक के लिए, एक सीट रिजर्व है फिजिकली डिसेबल्ड पर्सन के लिए और एक सीट रिजर्व है वो नहीं पता वाले के लिए। और टोटल इतने सीट है और बचे हुए 11 सीट्स सामान्य हैं, जनरल। देखिए दोस्तों, हमारे समय में Admission के सारे process ऑफलाइन हुआ करते थे तो चीज़ें काफ़ी ही ज़्यादा आसान थी, लेकिन अब कुछ ऑनलाइन प्रोसेसेस ऐड ऑन हुए हैं। तो पहले मैं आपको step by step चीज़ें समझा देता हूँ कि क्या होगा, उसके बाद हम एग्जैक्ट चीज़ों पे बात करेंगे। तो सबसे पहला स्टेप होगा कि आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराएंगे। कैसे रजिस्ट्रेशन कराएंगे, कहाँ रजिस्ट्रेशन कराएंगे वो मैं आपको बताऊंगा और फीस स्ट्रक्चर के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। फिर दूसरा स्टेप होगा जिसमें आपको लिस्ट, जो आप जितने लोगों ने काउंसलिंग के लिए अप्लाई किया है उन सबका एक लिस्ट आएगा। अगर उस लिस्ट में आपने अपना नाम गलत लिख रखा है या अपना कास्ट गलत लिख रखा है या कुछ भी चीज़ अगर आपने गलत लिख रखा है तो आप उसे वापस से सुधार सकते हैं। तीसरा स्टेप होगा कि वापस से एक लिस्ट आएगी और इस बार वो लिस्ट रैंक वाइज आएगी और उसमें आप कोई सुधार नहीं कर सकते। रैंक वाइज लिस्ट आएगी और उसमें आपको एक रैंक कार्ड मिलेगा, जिस रैंक कार्ड को लेकर आपको फोर्थ स्टेप में आपको ऑफलाइन कॉलेज हमारे आना पड़ेगा। तो स्टार्ट करते हैं दोस्त। पहला स्टेप में आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, जिसका डेट है, मैं यहाँ पे लिखते जाऊंगा तो आप लोग देखते रहें, जिसका डेट है थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी, 31 तारीख जनवरी को आप रजिस्ट्रेशन, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना चालू कर सकते हैं और ये चलेगा चौदह, चौदह चौदह फरवरी तक ये रजिस्ट्रेशन चलेगा। याद रखिए दोस्तों, चौदह फरवरी को रात को बारह बजे के बाद ही कुछ काम नहीं करेगा, तो जो करना है आपको चौदह फरवरी के रात को बारह बजे से पहले पहले बात करना है पड़ेगा। फोकट में तो ये रजिस्ट्रेशन होगा नहीं, तो आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए कुछ फीस पे करने पड़ेंगे। तो जनरल कैटेगरी के लिए और ओबीसी के लिए ये फीस है 500, और अगर आप किसी रिजर्व्ड कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो ये फीस है आपके लिए 300। अब ये आप भेजेंगे कैसे? पेटीएम कर देंगे और क्या ना, चीज़ें इतनी आसान नहीं है। आपको एक पर्टिकुलर एनईएफटी बनवाना पड़ेगा और आपको हमारे कॉलेज के बैंक के अकाउंट में आपको पैसे भिजवाने पड़ेंगे। तो मैं आपको वो सारे डिटेल्स यहाँ पर लिख कर दे दूंगा, यहाँ पे लिख कर दे रहा हूँ, आप यहाँ पर ध्यान दें और इसको पॉज करके आप पढ़ ले कि क्या-क्या डिटेल है, सारी डिटेल कैसी है, पढ़ ले। स्टेप नंबर टू, अब दिनांक 16 तारीख को यानी 16 फरवरी को आपको आपने जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किए हैं, कितने बच्चों ने रजिस्ट्रेशन किया, सारे बच्चों का लिस्ट आएगा 16 फरवरी को। और आप इस 16 फरवरी में, इस 16 फरवरी को अगर आपने अपने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन में कुछ गलती कर रखी है, अपने नाम गलत लिख रखे हैं, कास्ट गलत लिख रखे हैं, या कुछ भी अगर त्रुटि कर रखी है तो आप उन्हें सुधार सकते हैं। कितने तारीख को? 16 और 17 तारीख को। 16 तारीख और 17 तारीख को आप अपनी गलती सुधार सकते हैं। स्टेप नंबर थ्री, त्रुटि सुधार के बाद वापस से एक बार जो लिस्ट रहेगी उसे पब्लिश किया जाएगा, पब्लिक किया जाएगा, और इस बार वो लिस्ट रैंक वाइज होगी और आप हर हर एक बच्चे को एक रैंक कार्ड मिलेगा, जिस रैंक कार्ड को लेकर आपको स्टेप फोर में ऑफलाइन कॉलेज आपको आना है। तो जो रैंक कार्ड आपको मिला है उस रैंक कार्ड को और आपके सारे डॉक्यूमेंट्स को लेकर आप तेईस, 23 ऑफ फरवरी को आप हमारे कॉलेज आएंगे और वहां पे आपके सारे प्रोसीजर्स ऑफलाइन होंगे, आपके सारे डॉक्यूमेंट्स को चेक किया जाएगा, वेरीफाई किया जाएगा और उसके बाद 23 ऑफ फरवरी को ही आपको Admission भी मिल जाएगी। अब अगर आपको Admission मिल गया है तो सबसे इंपॉर्टेंट process, आपको कॉलेज में सेकेंड ईयर BVSc and AH के क्लास में आना है, पूछना है कि किशोर कौन है, उसे बगल में ले जाना है और पार्टी देनी है। इसे बिल्कुल भी स्किप नहीं कर सकते। रुको रुको, अभी बचा है। अगर किसी बच्चे को Admission नहीं मिला है तो वैकेंट सीट की इंफॉर्मेशन आपको 25 तारीख को दे दी जाएगी। 25 तारीख को आपको वैकेंट सीट की इंफॉर्मेशन दी जाएगी। बस उसके बाद यहीं पे सारे प्रोसेसेस खत्म हो जाते हैं। तो Like करें, Share करें, Subscribe करें और Admission हो जाए तो पार्टी मत भूलें।